नमस्ते, स्वागत है आपका इस वीडियो में। इस वीडियो में हम आज analysis करेंगे Swaraj Engines के बारे में। Swaraj Engines डेफिनेटली आपने नाम सुना होगा, स्वराज माजदा ऐसे टाइप का आपने नाम सुना होगा। तो आज हम बात करेंगे, इंटरेस्टिंग स्टॉक है। तो मैं यहाँ पे analysis कर रहा था आपके स्क्रीनर में, तो बहुत सारे आपके स्क्रीन्स होते हैं, वहाँ से मैंने एक फिगर आउट किया। मेरा खुद का भी है, बट मैंने सोचा कि जो भी यहाँ पे स्टैंडर्ड स्क्रीन दिए हुए हैं वहाँ से थोड़ा सा analysis कर लेते हैं। तो आज इसके बारे में डिटेल्स में बात करेंगे, इसके चार्ट्स को देखेंगे। हम technical analysis नहीं करेंगे, basically it will be an overview. मैं पहली बार स्टॉक को मैं देखूंगा, समझूंगा कि whether it is this company is worth more time और इसको लेकर और स्टडी करना चाहिए नहीं करना चाहिए। uh, तो उसी के साथ साथ तो उसी के साथ साथ कोई भी अगर आपका क्वेश्चन क्वेरी है, कुछ भी अगर पूछना चाहते हैं, बताना चाहते हैं कि हाँ ये स्टॉक लेके थोड़ा analysis करना चाहिए वो स्टॉक, तो डेफिनेटली मुझे कमेंट सेक्शन में बताइएगा। और इस स्टॉक का analysis जो होता है फाइनल कंक्लूजन आपको एंड में मिल जाएगा। तो अगर आप पूरा नहीं देखना चाहते, एंड तक जाके देखना चाहते हैं, तो वहाँ पे जाके आप चेक कर सकते हैं। मैं डिवाइड करके दे दूँगा मे बी, नहीं तो आप स्किप करके देख सकते हैं। So let's get started. So अभी कंपनी के बारे में थोड़ा सा जान लेते हैं। Swaraj Engines was established in 1989. It manufactures diesel engine specifically for tractors in the range of 22 horsepower to 65, 65 horsepower and high-tech engine components. So ये शुरू किया था 95 में पंजाब ट्रैक्टर्स लिमिटेड और किर्लोस्कर ऑयल इंजन्स ने, और uh, साल में 42,000 इंजन्स बनाते थे। And the current promoters are Mahindra and Mahindra and Kirloskar Industries with holding of this this this. So Punjab Tractors Limited I think exit कर गया है या टेक ओवर हो गया है। So the company is manufacturing in Ropar Punjab and facilities and manufacturing, जैसे मैंने बताया कि components of Swaraj Mazda vehicle. Swaraj Mazda basically trucks बनाते हैं। Total engine capacity is thirty three thirty six thousand per annum on two shift base, बहुत बहुत कम है एक्चुअली। तो इनका प्रोडक्ट मतलब पैसा कहाँ से आता है, 97% इनका जो आता है इंजन से आता है, स्पेयर पार्ट से 3% आता है। Number of engine sold is seventy five thousand which is eleven percent lower than <clears throat> 2019। मतलब ठीक है, कोई ऑब्वियस रीज़न रेड क्योंकि डिमांड कम होगा। बट अभी हमें ये देखना है कि 2021-22 में इसका कितना अच्छा रिटर्न आया है, क्योंकि it's been quite long time since Covid hit. Clienton जो है ये प्राइमरीली बनाता है स्वराज ट्रैक्टर्स के लिए और Mahindra manufactured by Mahindra and Mahindra. M K M P M S Grewal has been appointed C E O of the company from 2020। मतलब नए सी ई ओ है तो वो भी मतलब अगर फर्दर हमें इंटरेस्टिंग लगेगा तो इनके बारे में भी थोड़ा सा हम लोग रिसर्च करेंगे। 50 horsepower and uh, development and commercialization of 4D variants, 4WD मतलब 4 wheel drive variants of 60 horsepower for 40 to 50 horsepower। क्योंकि यहाँ पे मेन आपको समझना पड़ेगा, जब भी हम लोग ट्रैक्टर या ट्रैक्टर ऐसे टाइप के हम लोग व्हीकल्स की बात करते हैं तो हमें लो एंड टॉर्क ज़्यादा चाहिए होता है। सो अगर आपको लग रहा होगा कि 60 हॉर्स पावर क्या ही है, मतलब हमारे गाड़ी में टिपिकली 90 हॉर्स पावर रहता है, कोई भी टिपिकल गाड़ी उठा लो आप 90 टू 100 हॉर्स पावर मिल जाता है। पर आपको ये समझना पड़ेगा, हम यहाँ पे जब भी ट्रैक्टर्स को लेके काम करते हैं या कोई भी हैवी मूविंग रोड रोलर को लेके काम करते हैं, हमें लो एंड टॉर्क की ज़रूरत होती है, हमें ज़्यादा स्पीड की ज़रूरत नहीं होती है, हमें पुल करने की और उसकी क्षमता में ज़्यादा चाहिए होती है।
सो, अगर आप सोच रहे हैं कि sixty horse power forty horse power ज़्यादा नहीं है but it's more than enough क्योंकि यहाँ पे आपको फ्यूल कंजम्पशन भी देखना पड़ता है और वहाँ पे आपको लो एंड टॉर्क जो है क्योंकि ये जो ट्रैक्टर्स होते हैं ये मिड साइज ट्रैक्टर्स होते हैं कंपेयर टू जो लार्ज स्केल ट्रैक्टर्स जो होते हैं वो इंडिया में उतना यूज़ नहीं होता है। जो भी हमें देखते हैं मिनी ट्रैक्टर या मिड साइज ट्रैक्टर हम लोग इस्तेमाल करते हैं। 65 development and upgradation of 65 horse power turbo charge. Turbo charge में एडवांटेज ये होता है कि इंजन साइज आपका स्मॉल होता है पर टर्बो के माध्यम से मतलब टर्बो चार्जर होता है उसके माध्यम से आप उसमें से छोटे इंजन में से भी ज़्यादा पावर जो है आप निकाल सकते हो। उसमें फ्यूल कंजम्पशन थोड़ा कम होता है एंड इंजन का साइज भी कम हो जाता है। And implemented SAP a new enterprise ERP doesn't matter much. और has net investment amount of एक सौ ग्यारह करोड़ इन म्यूचुअल अच्छा म्यूचुअल फंड में इन लोगों ने पैसा डाल के रखा है तो देखना पड़ेगा क्या है नहीं है। तो यहाँ पे इसका जो चार्ट है इसको देखने से पहले पहले बीएसई में चले जाते हैं। बीएसई में जाके चेक कर लेते हैं कि it is looking very flat. Okay चलिए अभी इसका analysis जो है वो थोड़ा सा हम लोग देख लेते हैं। अभी सो अभी जो स्टॉक का प्राइस चल रहा है वो चौदह सौ सत्ताईस रुपये चल रहा है। सोलह सौ पचास कनोडिया बाबू ने बोला है इनका प्रॉफिट जो है चौबीस परसेंट ग्रोथ हुआ है, कोई ब्लॉक डील नहीं हुआ है, कोई बल्क डील नहीं हुआ है, फ्लैट रिजल्ट है। डिलीवरी ज़्यादा हुआ है। मेरे बेसिकली पीपल आर डिलीवरी का मतलब होता है कि स्टॉक परचेज करके रखना, बहुत ट्रेडिंग का मतलब होता है जिस दिन आपने परचेज किया उसी दिन उसको छोड़ देना या बेच देना, लॉस में या प्रॉफिट हो जो भी हो मैटर नहीं करता है। डिविडेंड यील्ड जो है वो 4.85% है। ओके दैट लुक्स गुड, वहाँ पे हम चेक कर लेंगे। And outperform the sector by 0.91 and stock has been gaining for the last five days and reason ten percent. अच्छा एक महीने में इसने रिटर्न दिया दस परसेंट, एक महीने में दिया, एक वीक में दस परसेंट, एक में एक मंथ में अभी तक साल शुरू होने से ग्यारह परसेंट गिरा है। <clears throat> दस साल में ढाई गुना, चार पाँच साल में चार परसेंट गिरा है, तीन साल में मतलब ज़्यादा ग्रोथ नहीं है। It's a very stagnant thing. Main अगर हमें इन्वेस्ट करना होगा तो हम इन्वेस्ट करेंगे जस्ट फॉर डिविडेंड, क्योंकि यहाँ पे कैपिटल अप्रिसिएशन कुछ नहीं हो रहा है, उल्टा आपका कैपिटल कैपिटल जो है वो डिप्रिशिएट हो रहा है। बिकॉज मिनिमम हर साल अगर आपको इन्फ्लेशन uh, से भी अगर फाइट करना पड़े तो मिनिमम सेवन टू एट परसेंट आपको चाहिए होगा। So minimum ten percent fifteen percent हमें रिटर्न चाहिए होता है कैपिटल पे। अगर वो नहीं मिल रहा है तो हमें इन्वेस्ट करना पड़ेगा डिविडेंड पे। डिविडेंड अभी देखना पड़ेगा, डिविडेंड उसको कंपेंसेट कर देता है हमारे कैपिटल इरोजन को, then it's perfectly fine. Positive जो है one stock flat. Okay Cummins India, तो इस सेगमेंट में जो है, इस सेक्टर में जो है कमिंस है, ग्रीव्स है, किर्लोस्कर, स्वराज, सबका नेगेटिव है, सबका गिरा है। रिटर्न्स इन रिजल्ट, अच्छा पंद्रह दिन में, अच्छा ठीक है। कमिंस का बाद में हम लोग चेक कर लेंगे कमिंस का क्या सिचुएशन है। नहीं अब अभी सबका बियरिश है, माइल्डली बुलिश है। R S I R S I का कोई सिग्नल नहीं है, बट आर एस आई हम अभी चेक कर लेंगे। आर एस आई अगर हम चार्ट देखते हैं, सो 2019 से अगर हम चार्ट देखते हैं, अभी जो है right now it is R S I is much higher, तो अभी जो है ये ओवरबॉट जोन में है। जैसे ओवरबॉट जोन में आने के बाद वो गिरना शुरू होगा। सो जब आपका आर एस आई थर्टी के नीचे आ जाता है, मतलब आई टिपिकली like to see जो भी स्टॉक मेरा सिक्सटी के ऊपर या सिक्सटी फाइव के ऊपर जाता है वो ओवर बॉट मैं कंसिडर करता हूँ। थर्टी के नीचे जब भी आता है तो उसको मैं देखता हूँ कि अंडर बॉट है, तभी अगर आपको अकुमुलेट करना है या परचेज करना है तो उसी उसी टाइम पे आप उसको कंसिडर जो है वो कर सकते हो, उसको आप उसी टाइम पे थोड़ा सा कंसिडर कर सकते हो। पर अभी जो है I am not going to consider it because right now it is overbought stock में है। uh, ऊपर जाएगा फिर से वो गिरेगा, गिरने की चांसेस है क्योंकि uh, ये जैसे आप देख पा रहे हैं, TechnicalAnalysis मैं नहीं कर रहा हूँ, जस्ट मैं बता रहा हूँ आपको। ये अठारह सौ आई थिंक सत्रह सौ पचास के रेंज में आके फिर अभी नीचे गिरा है, तो फिर अभी रिकवरी करने की, मतलब रिकवर करना चाहिए क्योंकि this is where the support is. दो हज़ार बीस का नहीं मैं देखूँगा अभी। यहाँ पे अगर हम चेक करते हैं तो यहाँ से उसका सपोर्ट शुरू होता है, यहाँ से सपोर्ट होता है, इसके नीचे अभी तक गया नहीं है। यहाँ से फिर इसने बाउंस बैक किया, फिर गिरते गिरते अभी यहाँ से फिर से इसको सपोर्ट मिल रहा है। आप जैसे देख रहे हैं इसको फिर से सपोर्ट मिल रहा है। सो uh, पर इस जगह पे जाके uh, इस जगह पे जाके इसको रेजिस्टेंस मिल रहा है, तो वो हमें फिगर आउट करना पड़ेगा कि उन्नीस सौ आई थिंक उन्नीस सौ समथिंग इस एरिया में जाके इसका उन्नीस सौ पैंसठ में जाके इसका जो है रेजिस्टेंस uh, इसको मिल रहा है, पर इसका सपोर्ट जो है अभी इसका सपोर्ट यहाँ पे कितना है, इसका कॉस्ट है तेरह सौ एक रुपये। सो तेरह सौ एक रुपये इस जगह पे जाके आपका आ, मतलब बारह सौ सॉरी बारह सौ चौवन रुपये इस इस जगह पे आपको थोड़ा सा आके इसका सपोर्ट मिल रहा है। सो, मोटा मोटी just an idea, this is an overview, this is not a technical analysis. अभी मैं फंडामेंटल एनालिसिस कर रहा हूँ। एंड फर्दर uh, चलिए देखते हैं। Quality is good, valuation is very attractive. Value बता वैल्यूएशन बता रहा है कि अंडर वैल्यूड है, पर ये तो रिटर्न देता नहीं है, तो फिर फ़ायदा क्या है। Financial trend is very flat. Profit after tax has gone down, profit after tax has grown up. Quarter का नौ नौ महीने का, ओके। ये सारा चीज़ आपको यहाँ पे मिल जाता है फ्री ऑफ कॉस्ट, मतलब यू कैन जस्ट चेक, मतलब lot of things are going against this company, so हमें ये चेक करना पड़ेगा। Flat, very negative, negative, positive. Cummins is basically American company जो डीजल इंजन बनाती है प्राइमरीली uh, हमारे ट्रक्स वॉक्स के लिए। सो दैट्स uh, उसका जो मार्केट शेयर है that is kind of growing up, which is very fine. एक महीने में से देख पा रहे हैं कि सात परसेंट रिटर्न दिया इसने positive, under performed by minus twelve percent. Sensex के हिसाब से, सेक्टर के हिसाब से under perform minus fifteen percent. Okay, so अभी हम लोग चले जाएंगे क्वार्टर, इस पूरा डिटेल जो अभी हम लोग चले, क्योंकि फंडामेंटल एनालिसिस कर रहे हैं, फर्दर जाके इसको हम लोग चेक करेंगे। अगर कैन इसमें चेक चेक कर लेते हैं हम, क्या बोलते हैं, स्क्रीनर पे। स्क्रीनर पे जाके अगर हम चेक करते हैं तो इसका जो मार्केट कैप है सत्रह सौ करोड़ है। So basically it's a small cap company. Current price is चौदह सौ सत्ताईस। इसका हाई अगर देखते हैं, हाई है दो हज़ार, लो है बाईस सौ नब्बे। सो अभी नियर अबाउट लो की तरफ ही आ रहा है। स्टॉक पी इज़ चौदह, इंडस्ट्री पी इज़ बाईस। सो इंडस्ट्री से कम इसका पी रेशियो है। R O C is very good, forty eight percent. R O return on equity is also thirty five percent and बहुत अच्छा दिखा रहा है। Operating margin is very slim.
ओके, ओ एम होने से आ, आपका प्रॉफिट मार्जिन थोड़ा ज़्यादा होना चाहिए था, बट क्यों नहीं है मुझे पता नहीं है, देखना पड़ेगा। डेट नहीं है, R O C is forty eight percent, return पाँच साल में नेगेटिव है। एंटरप्राइज वैल्यू सोलह सौ crore, profit after taxes एक सौ बीस crore, earning per share is very very good. एक साल में सात परसेंट रिटर्न दिया है। कैश इक्विवेलेंट हाथ में जो है अस्सी करोड़ इनके हाथ में है। Promoter holding is fifty two percent. तो बुक वैल्यू इज़ दो सौ अठारह सौ, बुक वैल्यू से बहुत ज़्यादा ही है, around seven times more, six to six point five times more है बुक वैल्यू से। So kind of looks over valued. तो अभी हम लोग इसका फिफ्टी डी एम ए देखते हैं कि अंडर वैल्यूड है कि क्या है। सो, अभी हमें हम जो देख रहे हैं कि अगर पाँच साल का मूव प्राइस मूवमेंट अगर हम देखें, सो प्राइस एक दिन आपका बहुत हैवी इसका ट्रेडिंग हुआ था, ये जैसे है, तो इस यहाँ से आपका जो है पंप शुरू हुआ था, फिर डंप हुआ है। सो, यहाँ पे भी आप देखेंगे कि यहाँ पे भी पंप हुआ था हल्का सा, फिर डंप हुआ है। सो इट्स फाइन, हम लोग चेक कर लेंगे, यहाँ पे भी पंप हुआ था। तो अभी जो है ये अंडर वैल्यूड है। अगर फिफ्टी डी एम ए और टू हंड्रेड डी एम ए अगर हम चेक कर दें तो ये अंडर वैल्यूड है। इसका फेयर वैल्यू जो है फिफ्टी डी एम ए के हिसाब से चौदह सौ, दो सौ डी एम ए के हिसाब से पंद्रह सौ, अभी करंट प्राइस जो है चौदह सौ उनतीस रुपये है। So that is fine. Debtor days बढ़ चुका है पर उतना भी ज़्यादा नहीं है, doesn't matter much and it has been maintaining a very healthy pay out of seventy seven percent. तो वही हमें देखना पड़ेगा। We will be interested in, we are not in, क्योंकि ये कंपनी जो देख के पता चल रहा है वो ये आपको कैपिटल कैपिटल अप्रिसिएशन नहीं देगा और रादर आपका कैपिटल इरोड करेगा, लॉस नहीं करेगा बट आपका कैपिटल जो है वो इरोड करेगा। So we will be primarily interested in the dividend, how much it is giving us, but as per the book value it is high highly मतलब इसका जो है ओवर वैल्यूड है बुक वैल्यू के हिसाब से। अभी चार्ट के हिसाब से looks like under valued, B S E में भी बताया कि अंडर वैल्यूड है, तो वो हमें देखना पड़ेगा। अभी हम लोग इसका प्रॉफिट एंड लॉस स्टेटमेंट थोड़ा देखते हैं कि अभी एट सेवेंटी टू करोड़ था, फिर गिरा था, फिर इसने रिकवर किया, तो इस मतलब इसने कोविड से रिकवर कर लिया है। लास्ट बारह मंथ का बारह सौ करोड़ का इसका सेल्स है। एक्सपेंसेस जो है, एक्सपेंसेस भी मतलब ठीक है। Material cost is will be very high, manufacturing cost is two percent, ठीक है, कोई इशू नहीं है। Operating margin is more less the same, stagnant है। Depreciation is also okay. Other income has gone down which is fine, which is good actually. Taxes जो है इसके ऊपर कम हुआ है, दैट इज़ फाइन. एंड आपका जो देख पा रहे हैं कि कोविड के बाद जो इसने ऑलरेडी कंपनी रिकवर कर लिया, एक सौ बीस करोड़ अभी इसका ट्रेलिंग ट्वेल्व मंथ का है, uh, और नाइन्टी नाइन रुपीज़ का आपका जो है इसका ई पी एस है, which is very good. Ninety one percent इसका डिविडेंड पे आउट था, sixty eight percent dividend pay out. So dividend pay out has increase because मतलब कंपनी को पता चल रहा है कि जो इन्वेस्टर्स हैं they are not happy with how the company company is not actually growing, तो उनको तो कुछ रिटर्न चाहिए ना, so they can return themselves in the stock. So उनको ये देखने को मिल रहा है कि भैया मुझे डिविडेंड मिल रहा है, so I am happy. Dividend नहीं मिलेगा तो कम स्टॉक हम लोग मार्केट में जो है वो छोड़ देंगे। बैलेंस शीट अगर हम देखते हैं तो बैलेंस शीट में भी reserves has gone up little bit, थोड़ा मतलब बॉरोइंग्स कुछ नहीं है, अदर लाइबिलिटीज़ क्या है इसके देखना पड़ता। Trade payables has gone really really up.
कैपिटल वर्क इन प्रोग्रेस कुछ नहीं है। सो, बट वहाँ पे दिखा रहे थे 111 करोड़ उन्होंने इन्वेस्ट किया है। सो, पता नहीं कहाँ पे इन्वेस्ट किया वो हमें चेक करना पड़ेगा इनके एनुअल रिपोर्ट में। फिक्स्ड एसेट क्या क्या है, लैंड जो है, प्लांट मशीनरी उन्होंने थोड़ा सा रैंप अप किया है विच इज़ गुड। एंड मतलब प्रोडक्शन आई थिंक वहाँ पे 111 करोड़ का जो है I think they have started to add up, sorry, and vehicles and everything, हाँ ठीक है। <coughs> सो 2020 में इन्होंने इन्वेस्टमेंट किया था, आई थिंक इन्वेस्टमेंट इन्होंने परचेज़ किया था। 2021 में कोई इन्वेस्टमेंट परचेज़ नहीं किया, इन्वेस्टमेंट इन्होंने रादर बेच दिया है। एंड uh, ये हमें देखना पड़ेगा कहाँ पे बेचा है, क्यों बेचा है, क्या प्रॉब्लम है नहीं है। 36 करोड़ तो net cash flow has gone really really up. दूसरे साल में तो टिपिकली यहाँ पे जीरो जीरो ही था। So this company has not been performing really well. Cash conversion cycle is negative. इसका मतलब ये हो जाता है कि इसको जिस दिन वेंडर को पेमेंट करना पड़ता है उसके पहले इसके पास पैसा आ जाता है, विच इज़ गुड. मतलब लोग इस कंपनी को ट्रस्ट करते हैं, पैसा जल्दी इनको मिल जाता है, पैसा जो है अटकता नहीं है। इन्वेंटरी डेज जो है थर्टी डेज है, मतलब तीस दिन के अंदर इसका जो भी मटेरियल मैन्युफैक्चरिंग होता है वो निकल जाता है। Debtor days for forty two days, it's ठीक है, कोई इशू नहीं है। डेज पेएबल इज सेवेंटी एट चलेगा। इसका आर ओ सी जो बहुत ही अच्छा है, आर ओ सी जो फोर्टी एट परसेंट है, फिफ्टी फाइव परसेंट है। Return on capital employed is really really good. Working capital days already it's nice, ठीक है। प्रमोटर होल्डिंग जो है आप जैसे देख पा रहे हैं तो स्लोली एंड ग्रो ग्रेजुअली इंक्रीज कर रहा है, मतलब स्टैगनेंट है लास्ट दो साल से, that is fine. F I I किसने डाला है पैसा इसने, uh, ठीक है, पी एल सी मतलब सिंगापुर। पारिक्षा ठीक है, पब्लिक ने उठाया है उसका स्टॉक, थोड़ा बहुत उठाया था, बीच में डंप कर दिया था, दिसंबर में डंप कर दिया था, फिर हल्का उठ, उन्होंने उठाया है। डी आई इसको छोड़ रहा है, एफ आई आई भी थोड़ा थोड़ा करके इसको एकुमुलेट कर रहा है। सो लुक्स फाइन। जैसे मैंने कहा है कि अगर आपको यहाँ पे डिविडेंड के बारे में बात करना है तो अभी हम लोग चेक कर लेते हैं कि डिविडेंड कब दिया था, कितना दिया था। तो अगर हम यहाँ पे देख रहे हैं कि Swaraj Engines ने जो है आपका क्वार्टरली एनुअल डिविडेंड जो है थ्री पॉइंट फाइव परसेंट है, three point five percent of the this amount is how much. So चौदह सौ रुपये का थ्री परसेंट दिया था, मतलब साढ़े बारह रुपये दिया था, which is not really good. एक साल में अगर हम देखें तो थोड़ा ग्रोथ हुआ है, पाँच साल में अगर हम देखें सो इट हैज़ पाँच साल में इसने इरोजन किया, जैसे मैंने बताया कि पाँच साल में इसने इरोजन किया हुआ है। सो डिविडेंड अगर हम देखते हैं तो इन्होंने उन्नीस रुपये चौबीस तारीख को दिया था, इक्कीस तारीख को दिया था पचास रुपये, फिर आ, मतलब डिविडेंड जो है अराउंड सिक्सटी नाइन रुपीज़ इन्होंने दिया था, विच इज़ क्वाइट लो। मतलब as per the stock price I think it is very low. और ये रेगुलर भी नहीं दे रहे हैं। दो हज़ार इक्कीस में दिया था, दो हज़ार बाईस में, अच्छा दो हज़ार बीस में भी, मतलब ठीक है इन्होंने दिया है, बट वही है, ज़्यादा नहीं है। So you know it's fine, but my conclusion is like I'll not be interested in this stock because यहाँ पे मेरे को उतना डिविडेंड भी नहीं मिल रहा है as per the capital that I'm employing, and uh, capital appreciation भी नहीं हो रहा है। एंड uh, कंपनी जैसे अगर हम इसका देखते हैं कैश फ्लो अगर नेट कैश फ्लो अगर देखते हैं so that is also not healthy, although the company makes profit but it is not giving out the profit to the you know investors. So something to be considered. और अगर हम इसके चार्ट्स को भी देखते हैं तो अभी ये ओवरबॉट जोन में थोड़ा थोड़ा अभी uh, कितना वॉल्यूम ट्रेडिंग हो रहा है वो भी हमें देखना पड़ेगा, ये ट्रेड कितना एक्टिव है। सो, जैसे जैसे आप यहाँ पे देख पा रहे हैं कि ज़्यादा वॉल्यूम भी नहीं है यहाँ पे। आप देखिए आज जो है, कल का अगर देखेंगे तो समझ में आ जाएगा। एंड uh, आज जो है बीएसई में 520 इसका वॉल्यूम मूव कर रहा है और एनएसई में भी 3000 है, तो ज़्यादा वॉल्यूम मूव नहीं कर रहा है। सो, अगर आपने पकड़ के रखा हुआ है और यहाँ पे दिया हुआ है सिक्सटी नाइन रुपीज़ इन्होंने दिया हुआ है। सो, uh, अगर आपने स्टॉक को पकड़ा हुआ है तो फिर आप अगर आप मार्केट में छोड़ने भी जाएंगे तो इसका ज़्यादा वॉल्यूम नहीं मिल रहा है। So that is something that you need to consider. But will I be interested in stock? No, I am I am not interested in this stock. Reason because it is not giving me capital appreciation over a period of five year should be at least minimum fifteen percent, जो इसको ये नहीं दे रहा है। Dividend is not up to the you know जितना इसका स्टॉक का प्राइस है उतना मुझे मिल नहीं रहा है। That's one thing. Second thing ये है कि इस सेगमेंट uh, में इसका ग्रोथ मेरे को दिख नहीं रहा है, बिकॉज ये सिर्फ ये बहुत ही नीच सेगमेंट का है, सिर्फ ट्रैक्टर के इंजन बनाते हैं और उसमें भी इसका रादर अभी इस सिचुएशन में इसको एक्सपोर्ट करना चाहिए था थर्ड वर्ल्ड कंट्री में, जैसे आपका Sri Lanka, Nepal, Bhutan, South Africa, sorry South मतलब अफ्रीका में, फिर साउथ अमेरिका में इसको एक्सपोर्ट उसमें आना चाहिए था। एंड इसका सबसे बड़ा कंपटीशन जो है वो चाइना से है। So it's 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 something where you can not see much growth. मेरे को एटलीस्ट इसमें ग्रोथ नहीं दिख रहा है। डोमेस्टिक मार्केट में इट्स फाइन, बट वहाँ पे भी आपके दूसरे कंपनी चाइना से इंपोर्ट करके सेल आउट करेंगे, तो फिर ये सर्वाइव करना बहुत डिफिकल्ट हो जाता है। Over the period of ten years I don't think it this company will survive. Either it will become you know subsidiary और मेंटेनेंस पार्ट और बहुत स्पेसिफिक मटेरियल बनाएंगे। जब तक ये सही तरीके से इसको ग्रो नहीं कर रहे, I am not really interested in this company. So that is my feedback and thank you for watching this video. कोई क्वेश्चन क्वेरी होगा कमेंट सेक्शन में बताइएगा। Thank you, take care and happy investing.